अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग? ठीक ठाक हैं। आ, पाकिस्तान का पहला Online quiz होने जा रहा है 10 सितंबर को। अब इसकी जो रजिस्ट्रेशन थी वो हमने स्टार्ट की थी कुछ दिन कुछ वक्त पहले, और इसकी जो लास्ट डेट थी रजिस्ट्रेशन की वो थी 4 सितंबर 2020, और लेकिन हमने क्या किया है कि इसको थोड़ा सा बढ़ाकर 6 सितंबर 2020 तक कर दिया है, ताकि जो स्टूडेंट्स अभी भी अगर रजिस्ट्रेशन करवाना चाहते हैं तो मोस्ट welcome आ सकते हैं। अब उसके बाद क्या है कि जो क्विज़ की डेट है वो 10 सितंबर है, लेकिन ये वाला जैसे मैंने पहले कहा कि पहला Online quiz है, तो इसमें क्या होने जा रहा है कि बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे हैं जिन्होंने कभी भी पहले Online quiz नहीं दिया। अब उसमें जो प्रॉब्लम आएगी वो ये आएगी कि जो क्विज़ अटेम्प्ट करने जा रहा है हो सकता है वो सही तरीके से एंट्री ना हो पाए, और अगर एंटर हो जाए तो हो सकता है सही सबमिट ना कर सके। तो उसके लिए हम क्या कर रहे हैं कि 8 सितंबर को एक डेमो टेस्ट रख रहे हैं, तो जिनको अपनी प्रैक्टिस करनी है उस टेस्ट के लिए तो वो डेमो Quiz को अटेम्प्ट कर सकता है। अब डेमो कैसे होगा उसकी वीडियो की जो लिंक है वो मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो उसमें जाकर आप जो है ना देख सकते हैं। इस टेस्ट की लास्ट डेट 6 सितंबर है, डेमो 8 सितंबर को होगा और टेस्ट होगा 10 सितंबर को सुबह 12 बजे। फिर से बता रहा हूँ कि इस ये वाला जो टेस्ट है इसकी जो टेस्ट डेट है वो 10 सितंबर है दिन को 12 बजे, और वो टेस्ट आप मतलब कुछ वक्त के लिए दे सकेंगे, एक घंटा या ज़्यादा ज़्यादा दो घंटे तक आप दे सकते हैं, उसको अटेम्प्ट कर सकते हैं। उसके बाद आप जो है ना इसको अटेम्प्ट नहीं कर सकते। तो कोशिश करें कि 10 सितंबर को 12 बजे अपना टाइम सेट कर लें। जैसे ही टाइम 12 बजे हो जाएं तो आप जो है ना उसको अटेम्प्ट करना स्टार्ट कर दें। ये ना सोचें कि अभी टाइम है टाइम है, क्योंकि वो टाइम निकल जाएगा। अब इस Quiz की कुछ शराइत हैं जो मैं आपसे शेयर करना चाहता हूँ। वैसे इतनी बड़ी शराइत तो नहीं है, लेकिन कुछ हैं जो लाजमी हैं, क्योंकि ये वाला Quiz जो है वो होगा एफएससी की बुक से, केमिस्ट्री सब्जेक्ट में से, एफएससी की केमिस्ट्री बुक से, ठीक है। अब उसमें जो लोग पार्टिसिपेट कर रहे हैं वो किसी भी किस्म के हो सकते हैं, मतलब मैट्रिक के स्टूडेंट हो गए, एफएससी के, बीएससी के, एमए के, एमएससी के, ठीक है। लेकिन जो इसमें इनाम का हकदार होगा वो ओनली एंड ओनली एफएससी वाले होंगे, क्योंकि ये वाला जो सब्जेक्ट है केमिस्ट्री का वो एफएससी की बुक से है और एफएससी के लेवल से है। तो ऐसे स्टूडेंट्स जो एफएससी में पढ़ रहे हैं या उन्होंने 2019 तक एफएससी पास की है या 2020 में पास की है, वो वाले स्टूडेंट्स इसमें हिस्सा ले सकते हैं। बाकी जो स्टूडेंट्स हैं जो मैट्रिक में हैं या जो बीएससी है, एमएससी है, वो हिस्सा तो ले सकते हैं लेकिन उनको इनाम नहीं मिलेगा। ये मैं पहले से आपको बता रहा हूँ ताकि बाद में कोई आपके जहन में जो है ना प्रॉब्लम ना हो। और पार्टिसिपेट भी कर सकेंगे और सबको जो जो पार्टिसिपेट कर रहा है उसको इंशाल्लाह सर्टिफिकेट भी हमारी तरफ से दिया जाएगा।
इस क्विज़ में बहुत सारे स्टूडेंट्स ने हिस्सा लिया है, मेरी उम्मीद से बढ़कर। इसकी जो तादाद है वो हर रोज़ डेली के हिसाब से बढ़ती जा रही है और इंशाल्लाह ये छः सितंबर तक बढ़ेगी और इसमें जो है ना एक भरपूर कंपटीशन होगा, जिसमें आप जो है ना अपने ख़ुद को देख सकते हैं और इस कंपटीशन से आपको पता चलेगा कि लोग कितने काबिल हैं और आप कितने काबिल हैं उनके हिसाब से। इस क्विज़ में पचास क्वेश्चंस होंगे जो एम सी क्यूज़ टाइप होंगे, वो आपने हल करने हैं। अब ये जो क्विज़ है वो Google form पे होने जा रहा है, Google form की साइट पे होगा। अब Google form की साइट को कैसे यूज़ करना है वो जब हम आठ सितंबर को डेमो देंगे, आपके लिए एक लिंक भेजेंगे हर एक को, ठीक है, तो आप उस लिंक के थ्रू उस डेमो को जो है ना अटेम्प्ट कर सकते हैं और तभी आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि ओरिजिनल Quiz किस तरह होगा। वो जो ओरिजिनल Quiz होगा वो भी बिल्कुल डेमो के हिसाब से होगा। इसकी वीडियो वीडियो की जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में मैं बता दूंगा कि क्या है और वहाँ पे जाके आप जो है ना उसको देख सकते हैं कि कैसे अटेम्प्ट किया जाता है Google form पे। इसके बाद इंशाल्लाह इस Quiz chemistry quiz के बाद हम एक बहुत बड़ा, इससे भी बड़ा quiz competition रखने जा रहे हैं जो एम डी कैट स्टूडेंट्स के लिए होगा। उसके लिए भी जो भी लोग हैं जो जिस मकतब फ़िक्र से हैं वो इसमें हिस्सा ले सकते हैं और अब ख़ुद को मेज़र कर सकते हैं कि उनका जो है ना उनकी प्रिपरेशन किस तरह है और कितनी परसेंटेज है, ठीक है। अब उसमें हिस्सा लेने से आपको पता चल जाएगा कि एम डी कैट जो Quiz है वो किस किस्म का होता है और किस तरह उसको अटेम्प्ट किया जाता है। इंशाल्लाह इस Quiz में आपको सीखने के लिए बहुत कुछ मिलेगा और इससे आपको जो सबसे बड़ा फ़ायदा होगा वो आपको ये फ़ायदा होगा कि जो जिन लोगों ने पहले कभी भी Online quiz नहीं दिया या ऑनलाइन ऐसी चीज़ नहीं की, एक्टिविटी नहीं की, तो वो जो है ना डिजिटल एरा में अब एंटर हो रहे हैं। अभी तक जिन लोगों ने हिस्सा नहीं लिया आप उसकी हेल्प करें, अपने व्हाट्सएप स्टेटस पर इस पोस्ट को शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसमें आ सकें। ये एक लास्ट जो है ना चांस है उनके लिए, तो ये आपसे रिक्वेस्ट है कि आप जो है ना इस पोस्ट को अपने व्हाट्सएप स्टेटस पर और फेसबुक स्टेटस पर शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसमें रजिस्टर हो सकें।